तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज का जो ये लेक्चर है इसको आप लोग कई नाम दे सकते हैं, या तो आप लोग इसको खट्टी मीठी बातें बोल सकते हैं, या फिर मन की बात विद Veer के साथ वाली जो हमारी सीरीज हुआ करती थी वो बोल सकते हैं। मतलब जो भी आप लोगों को सुटेबल लगे आप लोग इसका टाइटल दे सकते हैं। पर लेकिन मैं कहूंगा कि कुछ दिल की बातें जो मेरी जुड़ी हुई है पॉलिटी के साथ में, वो मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूं यहाँ पर। जब फर्स्ट टाइम मैंने लेक्चर अपलोड किया पॉलिटी के बारे में, तो 20 जून 2017 को मेरा पहला लेक्चर पॉलिटी के बारे में आया था और आज की डेट में ये लेक्चर जो है लगभग 8 लाख के करीब लोग इसको देख चुके हैं। जब मैंने ये लेक्चर अपलोड किया, कसम से यार इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था मुझे कि क्या रेस्पॉन्स आने वाला है इसका, और मैंने जस्ट ऐसे ही इसको अपलोड किया था क्योंकि उस टाइम पर मैं भी एक स्टडी के जोन में चल रहा था, इनकी अपनी पढ़ाई कर रहा था। तो मैंने ये सोचा था कि मेरी पॉलिटी अच्छे से कवर हो जाएगी और फिर मेरा रिविजन हो जाएगा और कुछ को फायदा हो जाएगा। तो बेसिक ये पर्पज था, यानी कि बीइंग ए स्टूडेंट मैं आप लोगों को यहाँ पर पढ़ा रहा था, ना कि एक टीचर के तरीके से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा था। मैं सोच रहा था कि हाँ अच्छे से पढ़ाऊंगा क्योंकि जो मैंने पढ़ा है अगर मैं उसको एक्सप्लेन कर पाऊं अच्छे से, तो वही एक ऐसा एक तरीके से मैं सोच रहा था कि ऐसा फायदा होगा कि कुछ बंदे जिनको पॉलिटी के बारे में कुछ नहीं पता है और कम से कम वो लोग भी जिनको हमारे संविधान के बारे में पता होना चाहिए, तो उनको कुछ ना कुछ नॉलेज मिलेगी। पर लेकिन आज की डेट में जो रेस्पॉन्स ये देखने को मिला पॉलिटी का, लगभग 7 से 8 लाख जो लोग हैं ये लेक्चर देख चुके हैं, तो वो कहीं ना कहीं एक ऐसा मोटिवेशन अंदर भर के चला गया। मैंने कहा यार मुझे लगता नहीं था कि मैं इतने अच्छे से पढ़ा पाऊंगा चीजों को, पर लेकिन फिर भी जैसा आप लोगों ने इसको रेस्पॉन्स दिया तो मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी और ज्यादा बढ़ गई इसको लेकर। तो फिर मैंने जो भी लेक्चर आए कॉन्टिन्यूसली सारे लेक्चर अपलोड करता गया। पहले मैंने स्टार्टिंग में सोचा था कि देखता हूं जितना काम चलेगा उतना कर लेते हैं, पर लेकिन आप लोगों का रेस्पॉन्स मुझे जो मिलता रहा उस रेस्पॉन्स की वजह से मैंने सारे लेक्चर अपलोड कर डाले। यानी कि आज की डेट में आप लोग देखिएगा 180 से ज्यादा लेक्चर पॉलिटी के हैं जो कि यहां पर अपलोड किए जा चुके हैं। तो ये जो लेक्चर अपलोड किए गए तो कई सारे बच्चे ऐसे थे जो कि इनको लगा कि यार लेक्चर अच्छे हैं, उनकी पीडीएफ भी चाहिए। तो पीडीएफ जब मैंने सोचा कि पीडीएफ प्रोवाइड करानी है तो स्टार्टिंग में तो मैं पीडीएफ प्रोवाइड कराता रहा, पर लेकिन आगे चलकर मेरा जो काम था वो इतना बढ़ गया, खुद की पढ़ाई भी करनी थी, इसी के साथ में लेक्चर भी रिकॉर्ड करना था, जैसे पॉलिटी का हो गया, हिंदू का हो गया, PIB हो गया, और भी टॉपिक्स वगैरह हो गए, और सारी चीजें मैनेज करना मेरे लिए काफी टफ होने लगा। तो मैंने सोचा कि यार पॉलिटी कंप्लीट कर देता हूं, उसके बाद में सारी पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करा दूंगा। पर लेकिन सारी चीजें जो है ऐसे नहीं चलती जैसे हम लोग सोचते हैं। तो एक दुर्घटना हुई, मेरा जो लैपटॉप था वो क्रैश हो गया और जो पॉलिटी की सारी जो पीडीएफ थी जो मेरी इकट्ठी पड़ी हुई थी वो सारी उसके साथ चली गई। तो मुझे काफी अंदर से इरिटेशन हुई। मैंने कहा यार बच्चे इतनी सारी ये लेक्चर देख चुके हैं और रेगुलर आज की डेट में सबसे ज्यादा जो कमेंट कोई आते हैं मेरी वीडियोस के नीचे कि सर पॉलिटी की पीडीएफ दे दो, तो वो रेगुलर आप लोगों के कमेंट आते थे। तो मुझे लगा यार अब क्या किया जाए, तो तरीका इसका क्या खोजा जाए। तो फिर एक तो मतलब मैंने सोचा भी था ये तरीका करने के पर, लेकिन बहुत ज्यादा टाइम लग रहा था कि मैं लेक्चर को देखना स्टार्ट करूं फिर से बैठकर और स्क्रीनशॉट लूँ इनके और उनको फिर पीडीएफ में लगाऊं, उसको मतलब पीपीटी में लगाऊं, फिर उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करूं, तो यार मुझे इसके लिए काफी टाइम चाहिए था और वो टाइम मैं मैनेज करने की कोशिश कर रहा था। मैंने स्टार्ट भी किया दो तीन लेक्चर पर, लेकिन फिर टाइम नहीं मिला, फिर रुक गया। तो कई बार मैं प्रॉमिस कर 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 भी आप लोगों को प्रॉमिस तोड़ता रहा कि पॉलिटी के लेक्चर की पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा प्रोवाइड कराऊंगा, पर लेकिन यार मैं मैनेज ही नहीं कर पाया इतना टाइम एक साथ में, क्योंकि इससे भी ज़्यादा और कई सारी चीज़ें थी जो पैरेलल में चल रही थी। तो ये जो चीज़ें होती है ना, आप लोगों ने वो कहानी सुनी होगी ना, किसी चीज़ को अगर शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसको तुमसे मिलाने में जुट जाती है। तो ऐसा ही कुछ हुआ यहाँ पर। हमारी एक फैमिली मेंबर है, उसने सारे लेक्चर देखे आराम से और सबका स्क्रीनशॉट लिया और उनको पीडीएफ में लगाया और उन्होंने अब सेंड किया। तो उसको देखकर मेरे दिल को जो सुकून मिला, <laughs> मैंने कहा यार आप लोग चीज को करने के बारे में सोचो तो सही, वो चीजें अपने आप आप लोगों के सामने आकर प्रेजेंट हो जाएगी। और ऐसा ही यहाँ पर हुआ। तो मैं बहुत दिनों से अंदर से भी गिल्टी फील कर रहा था। मैंने कहा यार बार बार बोल देता हूँ पॉलिटी की पीडीएफ प्रोवाइड करानी है, पॉलिटी की पीडीएफ प्रोवाइड करानी है, पर लेकिन फिर मैं अपने काम में बिजी होने की वजह से ये चीज़ें प्रोवाइड नहीं करा पा रहा था। क्योंकि जैसे टेलीग्राम ग्रुप हो गया, फेसबुक ग्रुप हो गया, लेक्चर बनाना, पीपीटी तैयार करना, ये सारी चीज़ें आप लोगों के आंसर अप्रूव करना बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है चीज़ों को लेकर। तो इस तरीके से मैं टाइम निकाल ही नहीं पा रहा था। पर लेकिन जब मैंने देखा कि ये पीडीएफ आ गई है तो दिल को रियलिटी में यार अंदर से सुकून मिला। तो ये सारी पीडीएफ एक साथ इकट्ठी कर कर मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। जितना ज़्यादा आप लोग इनको शेयर कर सकते हैं शेयर कीजिएगा, क्योंकि वो सारे मेंबर जो इतने लंबे समय से लगभग तीन साल से पीडीएफ मांग रहे थे सारी, हालांकि कुछ मैंने प्रोवाइड करा दी थी, पर लेकिन अब सारी कंप्लीट जो लेक्चर है उनकी पीडीएफ यहाँ पर है। तो ये सारी आप लोगों को जो हमारा ऑफिशियल चैनल है study lover veer के नाम से जो टेलीग्राम चैनल है वहां पर आप लोगों को मिल जाएंगी। यहाँ पर टोटल मिलाकर एक लाख अट्ठारह हजार से भी ज्यादा मेंबर यहाँ पर जुड़े हुए हैं। तो आप लोग यहाँ पर पार्ट बन जाइए। सारी पीडीएफ जितने भी लेक्चर आते हैं सबकी आप लोगों को यहाँ पर एक जगह इकट्ठी मिल जाएगी, जिससे कि आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप लोग जाकर उनको पास्ट में भी सर्च कर सकते हैं। तो यहां से इनको आप लोग डाउनलोड कर लेना। लिंक जो है वो वीडियो के नीचे मैं प्रोवाइड करा दूंगा। द हिंदू लेक्चर, PIB या फिर जो भी हमारी जो वीडियोस आती हैं उनकी सबकी पीडीएफ मैं यहाँ पर प्रोवाइड कराता हूं। तो ये आप लोगों को लिंक जो है वीडियो के नीचे मिल जाएगा, इनको आप लोग ज्वाइन कर लेना। और एक और इंपॉर्टेंट बात है यार, थोड़ी सी आप लोगों से बात बोल सकते हो या फिर रिक्वेस्ट बोल सकते हो। बहुत सारे ऐसे मेंबर हैं जिनका सिलेक्शन मैंने देखा आज तक का इस टाइम ड्यूरेशन में जब से मैंने लेक्चर स्टार्ट किए हैं, उनमें से कुछ मेंबर ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन ओनली करंट अफेयर और पॉलिटी के लेक्चर देख देख कर भी सिलेक्शन हुआ है। मैंने आप लोगों को पहले बताई है ये बातें। यानी कि अगर सोचे कि वेटेज जो है थोड़ा सा ज्यादा आ गया पॉलिटी और करंट अफेयर का, और थोड़ा सा और उन्होंने इधर उधर से कुछ चीजें कर ली, तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर वहां पर हो गया है सिलेक्शन कराने में। तो ये बेसिकली 180 से भी ज्यादा जो लेक्चर हैं इनकी क्वालिटी अगर किसी भी कोचिंग के साथ में आप लोग जाकर कंपेयर करोगे तो आप लोग इनको कम नहीं बोल सकते किसी भी तरीके से। बहुत सारे गजेटेड ऑफिसर बने हैं इन लेक्चर को देख देख कर, तो ये लेक्चर इसका मतलब कीमती है, फायदेमंद है और ये लेक्चर बड़ी मशक्कत से बनाए गए हैं। तो अगर आप लोगों से कोई भी पूछता है पॉलिटी के लेक्चर के बारे में तो आप लोग प्लेलिस्ट जरूर शेयर किया कीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक जो कि पैसे नहीं जुटा पाते हैं कोचिंग लेने के लिए या फिर रिसोर्सेज इकट्ठा करने के लिए, तो उन तक ये लेक्चर पहुंच सके। तो ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, आप लोग इसको गुरु दक्षिणा बोल दो यार, जो भी हेल्प बोल दो, जो भी आप लोग बोलो, मतलब कि एक दूसरे की हेल्प करनी है। तो जो मेरा मोटो नहीं था वो हेल्प ईच अदर। तो अगर एक सिंगल बंदा भी आप लोगों की हेल्प से फायदा पहुंच जाए ना किसी को, तो सोचिए उसकी मेहनत की कमाई के कुछ पैसे खर्च होने से बच जाएंगे जो उसको अपने किसी और काम में वो ले सकता है, अगर पॉलिटी के लेक्चर उसको चाहिए तो। तो ये छोटा सा काम आप लोग जरूर कीजिएगा। तो दिल से यार इस चीज़ को अप्रिशिएट कीजिए कि मतलब चीज़ें इस लेवल पर की जा रही हैं और आप लोगों को मिल रही हैं, तो आप लोगों ने अगर उनसे फ़ायदा उठाया तो दूसरों तक भी वो चीज़ें जरूर पहुँचाइए। तो बस यही एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी जिसके साथ में मैं आप लोगों से अलविदा लेना चाहूँगा। बाकी अगर आप लोग मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं तो ये भी सोशल मीडिया हैंडल है, यहाँ पर भी कई सारी चीज़ें शेयर की जाती हैं, मेरी पर्सनल पिक्चर्स वगैरह जो शेयर की जाती हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बाकी फेसबुक पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। पर्सनल पिक्चर के बारे में भी काफ़ी दिनों से मैं देख रहा था कि कई सारे बच्चे बोलते हैं सर पिक्चर अपलोड करो, पिक्चर बहुत दिन हो गए अपलोड किए हुए। यार एक टाइम ऐसा था ना, मैंने ये चीज़ें करनी नहीं थी, <laughs> मतलब ऐसा लगता था, मैंने कहा यार मैं अपनी ना प्राइवेट लाइफ ना बहुत इंजॉय करता हूँ, यानी कि मैं नहीं चाहता हूँ मेरी प्राइवेट लाइफ जो है वो पब्लिक होए ज़्यादा, इसीलिए मैं ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो फोकस में नहीं लेकर आता हूँ। और यही बेसिक पर्पज भी था जब मैंने फर्स्ट टाइम अपनी एक पिक्चर अपलोड की थी, बहुत सारे बच्चे परेशान थे कि सर कम से कम एक बार फेस दिखा दो, मिस्टर इंडिया नाम रख दिया यार, मिस्टर इंडिया बोलने लगे। तो मैंने सोचा यार कम से कम अब बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर फेस दिखाओगे तो हम लोग कनेक्ट कर पाएंगे, तो इसलिए मैंने पिक्चर रिवील की। इससे ज़्यादा मैं नहीं चाहूँगा कि लाइफ के बारे में कुछ रिवील करूं। हाँ जब टाइम आएगा बुरता बताऊंगा जरूर, ऐसी बात नहीं है, पर लेकिन फिलहाल ये सब चीज़ें आप लोग इनके पीछे मत बोड़िए, बस अपनी पढ़ाई पर फोकस कीजिए। अगर आप लोग सक्सेस होते हैं उसमें मैं थोड़ा सा योगदान दे पाता हूँ तो ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी। ओके, तो thanks a lot for listening. जय हिंद।